और अब बात देश के किसान और केंद्र सरकार की कर लेते हैं। नए कृषि कानूनों की वापसी के लिए किसानों का आंदोलन अभी भी जारी है। वहीं सरकार से हुई वार्ता के बाद किसान तीन कृषि कानूनों को वापस लिए जाने की अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। किसानों ने कहा है कि तीन कृषि कानूनों को वापस लिए जाने की उनकी मांग का कोई और दूसरा विकल्प नहीं है। अगर सरकार कानूनों को वापस नहीं लेती तो बात करने का भी कोई मतलब नहीं बनता। ये बातें किसान यूनियन ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कही, जिसे ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी की ओर से जारी किया गया। किसानों ने अपनी बात दोहराते हुए कहा कि अगर ये तीन जो नए कृषि कानून आते हैं तो खेत, फसल और मंडियों पर कॉरपोरेट का कब्जा हो जाएगा। साथ ही किसानों ने ये भी कहा कि सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी जो एमएसपी है उस पर भी कोई ठोस बात नहीं कर रही है। तो एक तरह से जहां अभी एक दिन पहले की बात करें, जो अहम बैठक हुई थी उसमें जो ये आंदोलन है उसका कहीं ना कहीं अगर कहें तो आधे पड़ाव पर पहुंचा था, लेकिन किसानों का जो आंदोलन है वो जारी है और लगातार वो अपनी एक ही बात पर अड़े हुए हैं, वो है किसान जो कृषि कानून है उसे वापस लेने की बात कर रहे हैं। इस पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे सहयोगी आयुष्मान इस वक्त हमारे साथ जुड़े। जी आयुष्मान, अभी भी अगर देखें तो किसान अपनी बात पर अडिग हैं, उनका एक ही फैसला है, एक ही बात है जो उसे दोहरा रहे हैं बार बार।
हाँ जी हाँ, बिल्कुल श्वेता, और ये उस दिन भी स्पष्ट था जब सरकार ने ये बात कही थी कि वो दो ऑर्डिनेंसेस जिनकी बात हो रही थी उसे वापस ले रही है। किसानों ने तब भी कहा था कि अभी सबसे जरूरी जो मांग है वो अभी भी बाकी है। हालांकि ये ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी का कहना है। हमने देखा है कि सरकार की जो बातचीत है वो संयुक्त किसान मोर्चा से होती है, लेकिन ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी ने ये बात साफ कर दी है कि जब तक सरकार कानूनों को रद्द नहीं करती तब तक जो है वो गतिरोध बना ही रहेगा। लेकिन इसमें मौजूदा स्थिति में कोई नई बात नहीं है श्वेता, क्योंकि सरकार के पक्ष को लेकर किसानों ने अपना पक्ष साफ कर दिया है कि सरकार चाहे जितनी बातें कर ले, चाहे वो कमेटी की बात कर ले, चाहे वो अमेंडमेंट्स की बात कर ले, उनका मूल मुद्दा कानूनों को रद्द कराना है और उसी पर वो अडिग हैं। प्रोटेस्ट उसी पर हो रहा है और होता रहेगा।
जी आयुष्मान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए।